Hello friends, welcome to our channel shorthand Guruji. कैसे हैं आप लोग? I think सभी लोग अच्छे होंगे। और Rajasthan High Court Stenographer का admit card आ चुका है, आप लोग जाइए और डाउनलोड कर लीजिए। और जितने भी इंस्ट्रक्शन है बहुत केयरफुली आपको एक एक इंस्ट्रक्शन पढ़ के जाना है, ताकि वहाँ पे ऐसा कुछ ना हो कि आप जब वहाँ skill test देने पहुँचे तो आपके पास कोई I card नहीं है, कोई फ़ोटो नहीं है, या फिर जो चीज़ें इंस्ट्रक्शन बताई गई थी उसमें से आपके पास ऐसी कोई चीज़ है जो आपने नहीं प्रिपेयर कर रखी है। तो इसके लिए आपको पूरा इंस्ट्रक्शन ध्यान से पढ़ना है। फिर भी मैं इस वीडियो में कुछ ज़रूरी ज़रूरी चीज़ें बता देता हूँ। सबसे पहले तो ये जानिए फ्रेंड्स कि बैक स्पेस आपका काम करेगा कि नहीं। तो जो ऑटो करेक्शन होता है, जो स्पेल चेकर होता है, वो सारी चीज़ें बंद रहेंगी। जो आप कंप्यूटर पे टाइप करेंगे सिर्फ वही रहेगा, लेकिन जो आप बैक स्पेस का यूज़ करेंगे वो आप बिल्कुल कर सकते हैं। बैक स्पेस करके आप अगर आपसे कोई स्पेलिंग गलत हो गई है या फिर आपसे कुछ छूट गया है, कुछ आपने गलत लिख दिया है, कुछ ज़्यादा लिख दिया है, तो बैक स्पेस करके उसको आप सही कर सकते हैं। तो बैक स्पेस काम करेगा। आपको पैंसठ मिनट का टाइम मिलेगा और अगर आप एक बार Exam hall में घुसेंगे एग्जाम देने के लिए तो आप बीच में नहीं निकल सकते हैं। जब आपका एग्जाम कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद ही आपको निकलने के लिए दिया जाएगा। तो जो भी आपको पानी वगैरह पीना है या फिर और भी कोई काम है तो आप उसको पहले ही कर सकते हैं। और पानी वगैरह इतना ज़्यादा मत पी लीजिएगा कि आपको बाद में प्रॉब्लम हो, क्योंकि आपको एक घंटे तक बैठना पड़ेगा। तो इसलिए आपको फ्रेंड्स एक और चीज़ बता दूं कि दो मिनट का सबसे पहले आप लोग को ट्रायल दिया जाएगा और जब सभी लोग ट्रायल से संतुष्ट हो जाएंगे उसके बाद ओरिजिनल डिक्टेशन जो कि छः मिनट की रहेगी वो प्ले होगी। तो आपको अगर साउंड में कोई प्रॉब्लम आ रही है, डिक्टेशन के फ्लो में कोई प्रॉब्लम आ रही है, आप जहां बैठे हैं वहां पे सही से आवाज़ नहीं आ पा रही है, ऐसी कोई भी समस्या है, चाहे स्पीकर में हो या आपके जिस स्थान पर बैठे होंगे जिस जगह पे वहाँ पे कोई समस्या आ रही है स्पेशली, तो आप उसको बता सकते हैं उसी समय जो भी Exam hall में लोग अवेलेबल रहेंगे। अगर आपका मेन डिक्टेशन स्टार्ट हो जाएगा तो आप कुछ नहीं कर सकते, इसलिए आपको ट्रायल दिया जाएगा। आप लोग ट्रायल में सारी अपनी जो भी प्रॉब्लम्स आ रही है उनको बताइए, उसको आप सही करेंगे। उसके बाद जब आप जाएंगे टाइपिंग के लिए कंप्यूटर के लैब में, तो वहाँ पर आपको सबसे पहले सारी कीज़ अच्छे से चेक कर लेनी है कि कहीं ऐसा तो नहीं कोई की काम ही नहीं कर रही हो, या फिर कभी-कभी ऐसा होता है कि कोई की प्रेस नहीं होती, बहुत हार्ड प्रेस होती है और उसको कोई लोग ध्यान नहीं देते हैं। तो सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि आपको सारी कीज़ सही से आपकी काम कर रही है कि नहीं कर रही है। अगर ऐसा कोई भी की है जो काम नहीं कर रही तो जाहिर सी बात है आप जो भी डिक्टेशन लिखेंगे, जो भी टाइप करेंगे, बहुत ज़्यादा इफेक्ट होगा और उस की की वजह से हो सकता है आपकी काफ़ी ज़्यादा मिस्टेक्स आ जाए, क्योंकि जब की प्रेस ही नहीं होगी तो आप कहाँ से सही कर पाएंगे। और अगर बाद में बताएंगे तो ऐसा कुछ नहीं होता, क्योंकि इंस्ट्रक्शन में पहले ही कहा गया है कि जो भी प्रॉब्लम आपको हो आप पहले ही उनको बता दीजिए। पैंसठ मिनट का फ्रेंड्स टाइम है, आप लोग को मुझे पता है अगर अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे तो विद इन टाइम आप लोग अच्छे से कंप्लीट कर सकते हैं। तो जो नेक्स्ट वीडियो मेरी रहेगी वो इसके ऊपर रहेगी कि जैसे अब पंद्रह दिन बचे हुए हैं मान लीजिए आप, तो इन पंद्रह सोलह दिनों में मैं कैसे अपनी तैयारी को करूं, स्पेशली skill test के लिए, ठीक है। मतलब जब मेरा कोई skill test लगा हो तो कितना मुझे प्रैक्टिस करना चाहिए, कितना डिक्टेशन डेली लिखना चाहिए, अगर मेरी स्पीड अभी भी थोड़ी सी कम है तो कैसे हम उसको जल्दी से बढ़ा सकते हैं, इसके बारे में भी उस वीडियो में मैं बात करूंगा। और इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, आपकी जो एक्यूरेसी है आपको वो सुधारना होगा। कैसे सुधारेंगे वो भी मैं बताऊंगा। जो मिस्टेक्स आपकी हो रही हैं, यही वो समय है आपको जो अभी पहचान लिया आपने वही skill test पे काम आएगा। बाकी जो आपने चार महीने, छः महीने, एक साल से जो भी किया है वो तो चलिए अच्छा ही है, आपने तैयारी की है, आपकी तैयारी अच्छी है, बट इन दिनों ने अगर आपकी जो जो कमियों को आपने पहचान लिया और वो कमी आपने अपनी दूर कर ली तो फिर जाहिर सी बात है आपके होने वाले डिक्टेशन में सीधा सीधा उसका असर पड़ेगा। तो नेक्स्ट वीडियो हमारी इसी के ऊपर होने वाली है कि पंद्रह दिनों के अंदर, पंद्रह सोलह दिनों में अपने स्किल की तैयारी कैसे करें, क्या रणनीति बनाएं, कितने घंटे प्रैक्टिस करें और साथ ही साथ हमारी डाइट कैसे होनी चाहिए इस प्रिपरेशन के लिए, जो कि हमारे ब्रेन पे इफेक्ट ना डाले। क्योंकि जाहिर सी बात है हमको ज़्यादा देर तक पढ़ाई करनी है तो मेरा ब्रेन भी ज़्यादा देर तक हमें उससे भी काम लेना पड़ेगा, और अगर ब्रेन से सही काम लेना है तो जैसा फ्यूल हम अपनी बॉडी में डालेंगे वैसा रिजल्ट हमारा ब्रेन देगा। तो इसके बारे में, इन सब के बारे में नेक्स्ट वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा। फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही। आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो अच्छे से लग जाइए, बिल्कुल ही कूल डाउन होकर, कोई भी टेंशन नहीं लेना है। आराम से अगर आप करेंगे तो आप अपना परफॉर्मेंस को काफ़ी अच्छे हद तक बढ़ा सकते हैं। तो अभी की वीडियो में फ्रेंड्स बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं एक नए टिप्स के साथ।